सिन्धु सुतामा विश्णु प्रिया महालक्ष्मी मैया की भस्त जनों आप सभी को धन धान यश्ट सुख वैभवित्यादी देने वाली मैया है मैया महालक्ष्मी कहते हैं इनका पूजन आराधन करने वाला प्राणी जीवन में कभी दारित्री को प्राप्ट नहीं करता वेद पुराणों में तो माता महालक्ष्मी के प्राकट्य की अनेक अनेक गाथाएं है परंतु आज मैं आपको मैया महालक्ष्मी के आठ अवतारों की पवित्र संगीत मैं गाथा सुनाने जा रहा हूं कथा श्रमन से पहले जान लीजिये भक्तों माता के हर स्वरूप की महिमा अपरमपार है तथा समस्त कामनाओं को पूर्ण करने वाली है तो आईए सुनते हैं मैया महालक्ष्मी के आठ अवतारों की पावन गाथा बोलिये महालक्ष्मी मैया की जै महलक्ष्मी बोल रे बाणी में अमरित थोल रे बंद तरी किसमत के ताले मैया देंगी खोल रे ओ महलक्ष्मी बोल रे बाणी में मरित थोल रे बंद तरी किसमत के ताले मैया देंगी खोल रे ओ महलक्ष्मी नमो नमाः विष्णु प्यायाई नमो नमाः धन प्रदायाई नमो नमाः सिंदु सुतायाई नमो नमाः ओ महालक्षमे जमो नमा जिश्म प्यारे जमो नमा जनप्यतारे जमो नमा जिंदु सितारे जमो नमा भक्त जनो मैया लक्षमी का पहला अवतार है आदी लक्षमी का जिने भक्त महालक्षमी के नाम से भी पोचते हैं महा लक्षमी का यह स्वरूप भिगूरिशी की कन्या के रूप में है श्रीमत भागवत पुराण के नुसार मा के इसी स्वरूप से त्रिदेवों का स्रिजन हुआ था और महा काली और महा सरस्वती ने भी स्रिष्टी में इसी रूप से आगार प्राप्त किया था आदी लक्षमी मैया जीव जन्तों में जीवन और प्राणियों में मोक्ष प्रदान करने वाली है तो बोलिए आदी लक्षमी मैया की भक्त जनों मा लक्षमी का दूजा स्वरूप धन लक्षमी का है नाम से ही जग जाहिर है भक्तों मा का यह स्वरूप प्राणियों को धन धान सुख यश और वैभव प्रदान करने वाला है मा के इसी स्वरूप ने विश्णु जी का कर्ज कुबेर से चुकाया था भक्तों मा के एक हाथ में कमल पुश्पुश और दूजे हाथ में धन से भरा हुआ कलश है तो मा के इस स्वरूप को पूजने वाले जीवन में कभी रिणी नहीं रहते तो बोलिए धन लक्षमी मैया की भिगूरिशी की कन्या बनकर आदि लक्षमी मा आई तीनो देव को मैया ही तो अपने रूप से उपजाई धन लक्षमी रूप में विश्णू जी का कर्ज चुकाया था धन से भरे कलश से भक्तों धन धान तो लुटाया था जै महलक्षमी बोल रे वानी में अमरित खोल रे बंद तरी किस्मत के ताले मैया देंगी कोल रे ओ महलक्षमी नमो नमा दिश्णू प्रयारै नमो नमा धन प्रजारै नमो नमा सिंदू सपारै नमो नमा भक्तों महलक्षमी मा का तीजा स्वरूफ धान लक्षमी अर्थात अनाज लक्षमी है अनपूर्णा स्वरूपा माता धान ये लक्षमी अपने भक्तों को अनाज प्रदान करती है यदि धान्य लक्ष्मी मा को प्रसन्य करना हो तो भोजन का अनादर कदापी नहीं करना चाहिए जिन घरों में अनाच का निरादर नहीं होता वहाँ धान्य लक्ष्मी मैया सदा अपना वास करती है तो बोलिए धान लक्ष्मी मैया की भक्तों मा का चोथा स्वरूप गज लक्ष्मी का है मा का यह स्वरूप कमल पुष्प पर विराजमान है तथा दो हाती मा का आवाहन सैदेव करते रहते हैं मा का यह स्वरूप क्रिशी और उर्वर्ता प्रदान करता है मा के इसी स्वरूप के कारण इंद्र ने अपने खोए हुए राज्य को वापस प्राप्त किया था अतह भक्त लोग इन्हें राजलक्ष्मी के नाम से भी पूचते हैं इनका पूजन करने से क्रिशी खेत्र में उन्नती और संतान प्राप्त होती है तो बोलिए राजलक्ष्मी माईया की जन्न लक्ष्मी माईया भक्तों अन के भंडार भरे अन पूर्णा माईया की मिल करके सब जैकार करे क्रिशी और उर्वर्ता देता गजलक्ष्मी का रूप है राज योग भगतों को देता राजलक्ष्मी रूप है जै महलक्ष्मी पोल रे बाणी में अमरित खोल रे बंद तेरी किसमत के ताले मैया देंगी खोल रे माता महलक्ष्मी का पंचन सरूप है संतान लक्ष्मी का इनका आराधन करने वाली बांज इस्त्रियां भी संतान का सुख प्राप्त करती हैं भगतों और जिन इस्त्रियों के पहले से ही बालक हैं वो अपनी संतानों की लंबी आयू के लिए मा के इस स्वरूप का पूजन करती है मा के स्वरूप से उनकी संतानों को अभयवदान प्राप्त होता है तो बोलिए संतान लक्ष्मी मैया की भक्त जनों मा का छटा स्वरूप वीरा लक्ष्मी का है मा का यह स्वरूप भक्तों को युद्ध में विजय प्राप्त करवाता है मा की आठ बुजाएं है जिन में मा तलवार, त्रिशूर, धनुषबान आदी जैसे हमोग अस्त्रशस्त्र धारण करती है मा वीरा लक्ष्मी के आराधन से प्राणियों को सौभाग्य और सम्रिध्धि की प्राप्ती होती है तो बोलिए वीरा लक्ष्मी मैया की संतान लक्ष्मी मैया तो बांजन को संतान दे लंबी उम्र काउन बच्चों को मैया जी वरतान दे अस्त भुजाधारी मैया का वीरा लक्ष्मी रूप है युद्ध में तो विजय दिलवाए मैया का स्वरूप है जै महलक्ष्मी बोल रे वाणी में अमरित घोल रे पंद तेरी किस्मत के ताले मैया देंगी कोल रे ओम्मालक्ष्मै नमो नमा जिश्म प्रियारे नमो नमा धनप्रणारे नमो नमा सिंदु सुपारे नमो नमा भक्त जनों मा का सब्तम सरूप विजया लक्ष्मी अत्वा जया लक्ष्मी भी कहाया जाता है इस सरूप का अराधन करने से प्राणियों के जीवन के हर मोण पर उन्हें विजय प्राप्त होती है मा का ध्यान जो भी लगाता है जीवन में सदा सुख पाता है मा अस्ट भुजादारी कमल पुष्प पर विराजमान है तो अस्ट भुजी मा विजया लक्ष्मी की जजय कार करते हुए बोलिए बोलिए अस्ट भुजी मा विजया लक्ष्मी की मा का अस्टम स्वरूप विद्या लक्ष्मी का है भक्तू नाम से ही जाहिर है मा का यह स्वरूप प्राणियों में विद्या और ज्ञान का स्रिजन करता है मा के आराधन से सभी भक्तों को शिक्षा प्राप्त होती है और प्राणि अपने जीवन में शिक्षा के सहारे अनेक अनेक उन्नतियों को प्राप्त करता है तो बोलिए शिक्षा लक्ष्मी की विजया लक्ष्मी मैया भगतों जीत सभी को देती है आरक संकट को मैया जी एक पल में हर लेती है विजया लक्ष्मी मैया सबको बुधी ज्यान प्रदान करे ज्यान और विज्यान की शिक्षा भगतों को वो दान करे जै महलक्ष्मी बोल रे वाणी में अमरित खोल रे बंद तेरी किस्मत के ताले मैया देंगी खोल रे भक्त जनो मा लक्ष्मी के ये आठ सवरूर आपको धन, संपत्ति, वैभव, यश और गीरती प्रदान करने वाले हैं तो आईए सच्चे हृदय और सच्चे भाव से खीर सागर में विद्यमान मा विश्नु प्रिया महालक्ष्मी के इन स्वरूपों का आराधन कीजिए और जीवन में सैदेव सुख प्राप्त कीजिए महा लक्ष्मी के इन आठ रूपों का आराधन करने वाला भौतिक जीवन में समस्त सुख भोग कर अंत में वैकुंट लोग को प्राप्त करता है तो बोलिए अस्ट लक्ष्मी मैया की जेए जिसने लक्ष्मी मा को धाया जीवन में सुख पाया है धन धान भंडारे भरती महा लक्ष्मी मा माया है कमल का पुष्प चड़ाओ भक्तों मैया का गुण गान करों चंदन तिलक लगा मैया को लक्ष्मी का आवान करों जै महलक्ष्मी पोलरे वानी मैया मृत खोलरे वंद तेरी किसमत के ताले मया देंगी खोलरे ओमालक्ष्मै नमो नमा दिश्म प्रियाय नमो नमा धन प्रणाय नमो नमा जिंडू सुपाय नमो नमा सिंधु सुतामा विश्णु प्रिया महलक्ष्मी मैया की भत जनो आप सभी को धन धान यश्ण सुख वैभवित्यादी देने वाली मैया मैया महालक्ष्मी कहते हैं इनका पूजन आराधन करने वाला प्राणी जीवन में कभी दारित्री को प्राप्त नहीं करता है। वेद पुराणों में तो माता महालक्ष्मी के प्राकत्य की अनेक अनेक गाथाएं हैं। परन्तु आज मैं आपको मैया महालक्ष्मी के आठ अवतारों की पवित्र संगीत मैं गाथा सुनाने जा रहा हूँ। कथा श्रमन से पहले जान लीजिये भक्तों, माता के हर स्वरूप की महिमा अप्रमपार है, तथा समस्त कामनाओं को पूर्ण करने वाली है। तो आईए सुनते हैं मैया महालक्ष्मी के आठ अवतारों की पावन गाथा। बोलिए महालक्ष्मी मैया की जै। जै महलक्ष्मी बोलरे, बाणी में अमरित थोलरे, बंद तेरी किसमत के ताले मया देंगी कोलरे। ओ महलक्ष्मी बोलरे, बाणी में अमरित थोलरे, बंद तेरी किसमत के ताले मया देंगी बोलरे। ओ महलक्ष्मै नमो नमा, विष्णु प्रियायै नमो नमा, धन प्रदायै नमो नमा, सिंदु सुतायै नमो नमा ओ महलक्ष्मै नमो नमा, विष्णु प्रियायै नमो नमा, धन प्रदायै नमो नमा, सिंदु सुतायै नमो नमा भक्त जनो मया लक्ष्मी का पहला अवतार है आदी लक्ष्मी का जिने भक्त महलक्ष्मी के नाम से भी पूझते हैं महलक्ष्मी का यह स्वरूप भिगूरिशी की कन्या के रूप में है श्रीमत भागवत पुराण के नुसार मा के इसी स्वरूप से त्रिदेवों का स्रिजन हुआ था और महाकाली और महासरस्वती ने भी स्रिष्टी में इसी रूप से आगार प्राप्त किया था आदी लक्ष्मी मैया जीव जन्तों में जीवन और प्राणियों में मोक्ष प्रदान करने वाली है तो बोलिए आदी लक्ष्मी मैया की जे भक्त जनों मा लक्ष्मी का दूजा स्वरूप धन लक्ष्मी का है नाम से ही जग जाहिर है भक्तों मा का यह स्वरूप प्राणियों को धन धान सुख यश और वैभव प्रदान करने वाला है मा के इसी स्वरूप ने विश्णु जी का कर्ज कुबेर से चुकाया था भक्तों मा के एक हाथ में कमल पुश्पुश और दूजे हाथ में धन से भरा हुआ कलश है तो मा के इस स्वरूप को पूजने वाले जीवन में कभी रिणी नहीं रहते तो बोलिए धन लक्षमी मैया की भिगूरिशी की कन्या बनकर आदि लक्षमी मा आई तीनो देव को मैया ही तो अपने रूप से उपजाई धन लक्षमी रूप में विश्णू जी का कर्ज चुकाया था धन से भरे कलश से भक्तों धन धान तो लुटाया था जै महलक्षमी बोल रे वानी में अमरित खोल रे बंद तेरी किस्मत के ताले मैया देंगी कोल रे ओ महलक्षमी नमो नमा दिश्णू प्यारे नमो नमा धन प्यारे नमो नमा सिंदू सुपारे नमो नमा भक्तों महलक्षमी मा का तीजा स्वरूफ धान लक्षमी अर्थात अनाज लक्षमी है अन पूर्णा स्वरूपा माता धान ये लक्षमी अपने भक्तों को अनाज प्रदान करती है यदि धान्य लक्ष्मी मा को प्रसन्य करना हो तो भोजन का अनादर कदापी नहीं करना चाहिए जिन घरों में अनाच का निरादर नहीं होता वहाँ धान्य लक्ष्मी माईया सदा अपना वास करती है तो बोलिए धान लक्ष्मी मैया की भक्तों मा का चोथा स्वरूप गज लक्ष्मी का है मा का यह स्वरूप कमल पुष्प पर विराजमान है तथा दो हाती मा का आवाहन सैदेव करते रहते हैं मा का यह स्वरूप क्रिशी और उर्वर्ता प्रदान करता है मा के इसी स्वरूप के कारण इंद्र ने अपने खोय हुए राज्य को वापस प्राप्त किया था अतह भक्त लोग इन्हें राजलक्ष्मी के नाम से भी पूचते हैं इनका पूजन करने से क्रिशी खेत्र में उन्नती और संतान प्राप्त होती है तो बोलिए राजलक्ष्मी माईया की जन्न लक्ष्मी माईया भक्तों अन के भंडार भरे अन पूर्णा माईया की मिल करके सब जैकार करे क्रिशी और उर्वर्ता देता गजलक्ष्मी का रूप है राज योग भगतों को देता राजलक्ष्मी रूप है जै महलक्ष्मी बोल दे बाणी में अमरित खोल दे बंद तेरी किसमत के ताले मैया देंगी खोल दे माता महलक्ष्मी का पंचन सरूप है संतान लक्ष्मी का इनका आराधन करने वाली बांज स्त्रियां भी संतान का सुख प्राप्त करती हैं भगतों और जिन स्त्रियों के पहले से ही बालक हैं वो अपनी संतानों की लंबी आयू के लिए मा के इस स्वरूप का पूजन करती हैं मा के स्वरूप से उनकी संतानों को अभयवंदान प्राप्त होता है तो बोलिए संतान लक्ष्मी मैया की भक्त जनूप मा का छटा स्वरूप वीरा लक्ष्मी का है मा का ये स्वरूप भक्तों को युद्ध में विजय प्राप्त करवाता है मा की आठ भुजाएं है जिन में मा तलवार, त्रिशूर, धनुषबान आदी जैसे हमोग अस्त्रशस्त्र धारण करती है मा वीरा लक्ष्मी के आराधन से प्राणियों को सौभाग्य और सम्रिध्धि की प्राप्ती होती है तो बोलिए वीरा लक्ष्मी मैया की संतान लक्ष्मी मैया तो बांजन को संतान दे लंबी उम्र काउन बच्चों को मैया जी वरतान दे अस्त भुजाधारी मैया का वीरा लक्ष्मी रूप है युद्ध में तो विजय दिलवाए मैया का स्वरूप है जै महलक्ष्मी बोलरे वानी मैं अमरित गोलरे बंद तेरी किसमत के ताले मैया देंगी खोलरे ओमा लक्ष्मे नमो नमा, जिश्न प्रयाय नमो नमा, धन प्रणाय नमो नमा, सिंदु सुपाय नमो नमा भक्त जनों, मा का सब्तम स्वरूप, विजय अलक्ष्मी, अत्वा जया लक्ष्मी भी कहाया जाता है इस वरूप का अराधन करने से, प्राणियों के जीवन के हर मोण पर उन्हें विजय प्राप्त होती है मा का ध्यान जो भी लगाता है, जीवन में सदा सुख पाता है अस्ट भुजादारी कमल पुष्प पर विराजमान है तो अस्ट भुजी मा विजया लक्ष्मी की जय जय कार करते हुए बोलिए अस्ट भुजी मा विजया लक्ष्मी की मा का अस्टम स्वरू विजया लक्ष्मी का है भक्ष्मी नाम से ही जाहिर है मा का यह स्वरू प्राणियों में विजया और ज्यान का स्रिजन करता है मा के आराधन से सभी भक्तों को शिक्षा प्राप्त होती है और प्राणी अपने जीवन में शिक्षा के सहारे अनेक अनेक उन्नतियों को प्राप्त करता है तो बोलिए शिक्षा लक्षमी की विजया लक्ष्मी मैया भगतों जीत सभी को देती है आरक संकट को मैया जी एक पल में हर लेती है विद्या लक्ष्मी मैया सबको बुधी ज्यान प्रदान करे ज्यान और विज्यान की शिक्षा भगतों को वो दान करे जै महलक्ष्मी बोल रे वाणी में अमरित खोल रे बंद तेरी किसमत के ताले मैया देंगी खोल रे ओ मालक्ष्मे नमो नमा, जिश्म प्रयारे नमो नमा, धन अप्रदारे नमो नमा, जिंदु सुपारे नमो नमा भक्त जनो मालक्ष्मी के ये आठ स्वरूप आपको धन, संपत्ति, वैभव, यश और गीर्ती प्रदान करने वाले हैं तो आईए सच्चे हृदय और सच्चे भाव से शीर सागर में विद्यमान मा विश्नुप्रिया महालक्ष्मी के इन स्वरूपों का आराधन कीजिए और जीवन में सैदेव सुख प्राप्त कीजिए महा लक्ष्मी के इन आठ रूपों का आराधन करने वाला भौतिक जीवन में समस्त सुख भोग कर अंत में वैकुंठ लोग को प्राप्त करता है तो बोलिए अस्ट लक्ष्मी मैया की जेए जिसने लक्ष्मी मा को धाया जीवन में सुख पाया है धन धान भंडारे भरती महा लक्ष्मी मा माया है कमल का पुष्प चड़ाओ भक्तों मैया का गुण गान करों चंदन तिलक लगा मैया को लक्ष्मी का आवान करों जै महलक्ष्मी पोल रे वानी मैं अमरित खोल रे पंद तेरी किसमत के ताले मया देंगी खोल रे ओमालक्ष्मै नमो नमा दिश्म प्रयाए नमो नमा धन प्रडाए नमो नमा जिन्डु सुपायाए नमो नमा